भाई और बेहनों, हिमाचल प्रदेश के युवाओं और प्रेस के हमारे मित्र, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, मूर तो आपका बहुत अच्छा है। सुकु जी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में 40 साल मेहनत करने के बाद एक आम कार्यकरता, आम आदमी हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बने हैं। अब मैं इसके बारे में दो चीज़े कहना चाहता हूं। पहली बात कि मैंने अपनी आँखों से सुकु जी को मेहनत करते हुए देखा है। कॉंग्रेस पार्टी के विचारधारा के लिए लड़ते हुए देखा है। और दूसरी बात आपने कहा आम कार्यकरता, आम आदमी आम आदमी और आम कार्यकरता नहीं होता है। सब के सब लोग स्पेशल होते हैं, हर व्यक्ति की कोई ना कोई स्ट्रेंथ होती है। और हमारे सारे के सारे कार्यकरता, दिल से, दिन भर मेहनत करते हैं। जब हमारी सरकार होती है हमारी विचारधारा को प्रॉपगेट करते हैं जब बीजेपी की सरकार होती है या दूसरों की सरकार होती है तो हमारी जो विचारधारा है उसकी रक्षा हमारे सारे के सारे स्पेशल कार्यकरता करते हैं हमारे कार्य करताओं में और बीजेपी के कार्य करताओं में फरक क्या है बहिया बाद में तरी आपसे बातचीत करनी है डायरेक्ट कर रहा हूं हमारे कार्य करता आजादी के लिए लड़े हमारे लाकों कार्य करता जनता की आवाज बनकर आजादी के लड़ाई लड़े और देश के लोगों के साथ मिलकर हमारे कार्य करता ने देश को ये समविदान दिया है ये समविदान कोई मामुली किताब नहीं है और कहा जाता है कि ये आजादी के बाद कॉंस्टिटूशन बना मगर अगर हम थोड़ी सी गहराई में जाएं तो पता लगेगा कि इस कॉंस्टिटूशन की समविदान की सोच हजारों साल पुरानी है हिंदुस्तान के महापुर्शों की सोच इस कॉंस्टिटूशन में है और ये हिंदुस्तान की भारत की बहुत पुरानी आवाज है BJP के कार्य करता BJP के नेता इस सम्विधान पर आक्रमन कर रहे हैं सम्विधान पर आक्रमन करने के अलग-अलग तरीके हैं सबसे पहला डायरेक्ट आक्रमन उनके नेता खुल कर कह रहे हैं मीडिया को कह रहे हैं कि अगर हमारी सरकार बनी 400 पार हो गई तो हम इसको बदल देंगे फाड़ के फेक देंगे तो एक तो हुआ डायरेक्ट सामने कि हम इसको खतम करेंगे कॉंग्रेस पार्टी कहती है ये देश की आवाज है वो कहते हैं नहीं हमें ये नहीं चाहिए देश की आवाज नहीं होनी चाहिए सिरफ नरेंद्र मोदी की आवाज होनी चाहिए मतलब आपने सुना अपने आप अपने कानों से आपने सुना आज कल नरेंद्र मोदी के इंटर्व्यू चल रहे हैं देखेंगे आपने वो चार चम्चे बठा देते हैं और फिर वो सवाल पूछते हैं मोदी जी एक बात बताईए आप आम कैसे खाते हो आप क्या उसको छील के खाते हो या चूज के खाते हो मोदी जी जवाब देते हैं पता नहीं सब कुछ अपने आप होता है मैं बाकी हिंदुस्तान जैसे मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ बाकी हिंदुस्तान खेती करता है मेहनत करता है मुझे तो परमात्मा गाइड करते हैं मैं हिंदुस्तान में एक ऐसा व्यक्ति हूँ अकेला जिसका डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कोनेक्शन है उन्होंने कहा और चम्चे कहते हैं वा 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 कमाल की बात बोल दी क्या बोला मतलब एक व्यक्ति जिसको डाइरेक्ट परमात्मा के साथ कनेक्शन है उसको इसकी क्या जरूर है वो तो डाइरेक्ट बात कर रहे है मुझे थोड़ा डर लग रहा है मैं सोच रहा हूँ कि भाई इनके हाथ में तो परमानु बम है और मैं उनसे पूछना चाहना हूँ नरेंद्र मोधी जी जो ये आपको फिलिंग आती है क्या ये सुबह आती है शाम को आती है या 24 घंटे आती है मतलब ये पिरियोडिकली आती है जैसे शाम के 8 बजे आती है या सुबह 7 बजे आती है या फिर पूरे दिन चलती है अलग-अलग बिमारियां होती है कोई शाम को आती है कोई सुबह लगती है तो ये मैं पूछना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी आप अकेले हैं आप डाइरेक्ट भगवान से बात कर रहे हो अच्छा अगर एक दिन सुकु जी मेरे पास आए बंद कबने में मुझे कह दे कि राहूल जी मेरा डाइरेक्ट परमात्मा से कोनेक्शन है मैं उनसे कहूँगा सुकु जी ये सब ठीक है हिमाचल की जंता को बाहर जाके मत बोल देना बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मगर प्रदान मंत्री खुल के बोल रहे है कि मेरा डाइरेक्ट कनेक्शन है तो ये आलत है इंदुस्तान की मतलब मजाग बना रखा है मैंने इनको कहा कि ये हमारे मित्र हैं मीडिया के मित्र हैं मगर ये हमारे मित्र हैं नहीं आदानी के मित्र हैं और हिमाचल के किसानों को मैं कहना चाहता हूं ये जो इनकी पार्टनर्शिप चल रही है मोदी जी अधानी जी और मीडिया वालों की इसी के कारण आपको सेब के लिए सही दाम नहीं मिलता है सारे के सारे स्टोरिज फसिलिटी नरेंद्र मोदी जी ने एक व्यक्ति को दे दिया है और जब भी वो चाहता है जब भी वो चाहता है सेब के प्राइस को वो कंट्रोल कर सकता है हिमाचल में सेब को कंट्रोल कर रहे हैं मुंबाई में एरपोर्ट, लखनाउ में एरपोर्ट, साथ एरपोर्ट पकड़ा दिये पचास साल के लिए यह हिंदुस्तान की पुझी है, यह आपका आपका धन है नरेंद्र मोदी ने हिमाचल के सेब पकड़ा दिये एरपोर्ट पकड़ा दिये, हिंदुस्तान के सारे पोर्ट पकड़ा दिये शायद परमात्मा नरेंद्र मोदी जी को कह रहे हैं कि भाईया आपको अदानी जी की मदद करनी चाहिए यही हो सकता है तो पिछले दस सालों में सारा का सारा काम 22-25 लोगों के लिए हुआ है यहां पर आपदा आई हिमाचल प्रदेश ने प्रदान मंत्री से सपोर्ट मांगी अगले मीटिंग में प्रदान मंत्री आएंगे आप हिमाचल की जनता को बताईए जब हिमाचल की जनता को जरूरत थी आपने हिमाचल को कितने पैसे भेजे हमने 9000 करोड मांगे थे उन्होंने नहीं भेजे मगर 22 लोगों का पिछले 10 साल में नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड रुपया कर्जा माप किया है आपने 9000 करोड रुपय मांगा आपको कहा हम नहीं देंगे आप मुश्किल में थे 22,000 परिवारों को नुक्सान हुआ सब कुछ खो गए और प्रधान मंत्री कहते हम आपको नहीं देंगे आपको 9000 करोड ने दिया उनको 16 लाख करोड रुपय दिया मतलब अगर आप साल का मन्रेगा का पैसा ले 24 साल मन्रेगा का पैसा उन्होंने 22 लोगों को पकड़ा दिया हमने किसानों का कर्जा माफ किया था UPA के टाइम 24 साल अगर आप उस कर्जे को माफ करते किसानों का उतना बनता है 16 लाख करोड रुपय और ऐसे ही दे दिया उसको कहते हैं विकास और जब हम मन्रेगा देते हैं बोजन का अधिकार देते हैं किसानों का कर्जा माफ करते हैं मीडिया वाले कहते हैं देखो किसानों की आदत बिगार रहे हैं मजदूरों की आदत बिगार रहे हैं के आदत बिगाड़ रहे हैं अमीरों का काम होता है यह फैशन बन गया है यह फैशन बन गया है मीडिया उनके हाथ में आपने मीडिया में हिमाचल प्रदेश की मीडिया में कभी सेव के किसान को देखा है कभी टीवी पे आते हैं सेव के किसान कभी उनकी बात चलती है कभी मजदूर को देखा है नई अधानी जी अंबानी की शादी देखी आपने देखी आठ करोर रुपे के गड़ी लिए घूम रहे हैं और मीडिया वाले वाँ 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 कर रहे हैं पैसा किसका है आपका है कहां से आया जी एस्टी से आया सेब के किसानों के जेब से आया तो ये दो तरीके के मतलब रास्ते हैं 22-25 लोग हैं जो भी सपना देखना चाहते हैं पूरा हो जाता है और बाकि हिंदुस्तान देखता रह जाता है तो यही देश के सामने सबसे बड़ा सवाल है और इसका आज मैं आपको जवाब देने आया हूँ दस साल में उन्होंने 16 लाग करोड रुप्या 22-25 लोगों को दिया है मतलब 22 अरब पती उन्होंने बनाए हैं अगर आप अधानी की शेर प्राइस देखें प्रधान मंत्री नरेंद्न मोदी स्वेरिन होते हैं और उसके एक दम बाद आज आप जाके गूगल पर देखिए अधानी जी की शेर प्राइस बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है डाइरेक्ट पूरा देश जानता है जो शेर्स खरीते हैं जानते हैं कि भईया अगर नरेंद्र मोदी है तो अधानी का बिजनस आस्मान में जाएगा पूरा देश जानता है सारे इंवेस्टर्स जानते हैं तो इन्होंने बाई सरपती बनाएं अब हमें भी काम करना है हम करोणों लाखपती बनाने जा रहे हैं देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी यह हमारा पहला काम होगा देश के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा हिमाचल प्रदेश में उत्तर प्रदेश, टमिल नाडू हर प्रदेश में इस लिस्ट में किसान के परिवार होंगे, मजदूर के होंगे बेरोजगार युवाओं के परिवार होंगे, छोटे भी अपारियों के परिवार होंगे, पांच जुलाई को, करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में, आठ हजार पांच सो रुपए आपको मिलेगा, जुलाई में, पांच जुलाई, पांच अगस्त, सितंबर, अक्तूबर, नोवेंबर, डिसेंबर, जैनुरी, ठका ठक, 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 ठक ठक अंदर, और मैं आपको अभी बता रहा हूँ, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जब ये होगा, ये सारे के सारे प्रेस वाले कहेंगे, कि देखो, इंडिया की सरकार, गरीबों को, डाइरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा डाल कर, उनकी आदत बिगाड़ दी है, और मैं कहूंगा, कि अगर आप लोगों ने ज़ादा बोला, हम उसको दुगना कर देंगे, मुझे कोई फर्वन नहीं पड़ता, आपकी credibility गई, खतम हो गई है, कोई आपकी बात सुनता ही नहीं, क्यूंकि आप उनके हो, आप हमारे हो ई नहीं, आप जनता के हो ई नहीं, आप किसानों के मजदूरों के छोटे वियापारियों के हो ई नहीं, नोट बंदी की नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के सारे के सारे छोटे वेपारियों को खतम कर दिया गलत GST लागू की प्रेस वालों ने एक शब नहीं बुला बिल्कुल चुप बैठे रहे तो इसलिए हर महीने खटा-कट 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 अंदर जाएगा जब परिवार गरीबी रेका से उपर आ जाएगा तो उसके खाते में ये पैसा नहीं आएगा मगर उस दिन तक सब गरीबों को हिंदुस्तान की सरकार एक लाक रुपे साल का देगा यहाँ पे किसानों को प्राइस फिक्सिंग का मुकाबला करना पड़ता है जैसे मैंने कहा अधानी जी आते हैं किसानों को सेब बेचना होता है प्राइस गिर जाती है और उसके एकदम बाद जब किसान सेब बेच देता है प्राइस बढ़ जाती है यह आलत पूरे देश में है किसान जाते हैं मार्केट में जाते हैं कुछ भी खरीते हैं शर्ट, पैंट, मोबाइल फोन उस पे प्राइस लिखे होती है मगर किसानों को सेब के लिए, अनाज के लिए, गेहूं के लिए, कपास के लिए, धान के लिए सही दाम नहीं मिलता है शही बात है न? इसलिए पहली बार हम एक करामतिकारी काम करने जा रहे हैं हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के किसानों को एक कानूनी minimum support price, कम से कम दाम, कानूनी कम से कम दाम हम देने जा रहे हैं और वहां नहीं रुकेंगे, मैंने महिलाओं की बात की, एक लाग रुपे आपके बैंक अकाउंट में जा रहा है किसानों का हम कर्जा माफ करने जा रहे हैं जैसे उन्होंने अरब पत्यों का किया वैसे हम किसानों का करेंगे अच्छा एक बात भूल गया यहाँ पे महिलाएं भी हैं पुर्ष भी बैटे हैं मैं इनके चहरे देख रहा हूँ पुर्षों गे चेहरे देख रहा हूं यह देख रहें मेरी और यह कहँए भाईया महिलाओं के बैंक अकाउट में क्यूhö हमारे बैंक अकाउट में क्यूँ नहीं महिलाओं ठोड़ी खुश दिख रही हैं पुर्ष सोच रहे हैं भाई आप बैंक अकाउंट से पैसा हमारे यहां कैसे आएगा प्लैनिंग कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि महिलाओं के बैंक अकाउंट में क्यूं और शायद हिमाचल प्रदेश इसका सबसे बड़ा उधारन है 21 सदी में स्त्री और पुर्ष दोनों काम करते हैं स्त्री और पुर्ष मजदूरी करते हैं जॉब करते हैं डिलिवरी का काम करते हैं कॉल सेंटर में काम करते हैं आठ दस घंटे हिंदुस्तान के स्त्री और पुष घर के बाहर काम करते हैं उसके लिए स्त्री को और पुष को सैलरी मिलती है, पैसा मिलता है, कॉंपनसेशन मिलती है मगर फिर शाम को स्त्री और पुष घर जाते हैं पुष रिलाक्स करते हैं और 3-8 घंटे और काम करती है मतलब अगर हिमाचल प्रदेश के पुर्ष आप घंटा काम करते हैं दिन में तो हिमाचल प्रदेश की जो स्त्री है वो 16 घंटे काम करती है ये शाहिद पुर्षों को बात अच्छी नहीं लगी देखिए ताली और बजा रही हैं आप थोड़े ताली कम बजा रही है इसलिए हम महिलाओं के बैंक अकाउंट में एक लाक रुपे आठ हजार पांच सो खटा-खट-खट-खट-खट-खट-डाल रहे हैं मगर मैं जानता हूँ कि अंत में प्रेशर डाल के आपके बैंक अकाउंट से ये लोग पैसा उठा के ले जाएंगे तो इनको भी फाइदा होगा अब यहाँ युवा भी हैं कह रहे हैं भई राहुल जी आप किसानों की बात कर रहे हो आपने अरब पतियों की बात की डी मॉनेटाइजेशन जी एस्टी की बात की महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहे हमारा क्या होगा नरेंद्र मोधी जी ने हमें वाइदा किया था दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा कुछ नहीं हुआ सरकारी रोजगार सरकारी प्लेसमेंट्स नहीं होती है पेपर लीक होते रहते हैं हमें जूट बोला जाता है हमारा क्या होगा सबसे पहले हमने पता लगाया है 30 लाख सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है वो 30 लाख नौकरियां हम आपके हवाले कर देंगे मैं आपको 2 करोड 2 करोड का जूट नहीं बोलूँगा हमने पता लगाया है जो हम कर सकते हैं मैं आपको बोलूँगा तो 30 शुरुआ 30 लाख सरकारी नौकरियां हम आपके हवाले कर देंगे दूसरी बात दूसरी बात मन्रेगा में हम गरीब लोगों को अधिकार देते थे रोजगार का मगर जो हमारे ग्रैजुएट्स हैं कॉलिज ग्रैजुएट्स, यूनिवर्सिटी ग्रैजुएट्स डिप्लोमा होल्डर्स उनको मन्रेगा योजना से फाइदा नहीं होता क्योंको मजदूरी नहीं करेंगे वो ग्रैजुएट्स तो अब हम हिंदुस्तान के ग्रैजुएट्स के लिए एक नया अधिकार लाने जा रहे है इसका नाम है पहली नौकरी पक्की अधिकार पब्लिक सेक्टर बी एचेल, एचेल प्राइवेट सेक्टर, बड़ी-बड़ी कंपनियों में सरकारी ओफिसे, सरकारी हस्पताल सरकारी कॉलिजिज, उनिवर्सिटीज में हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को ये अधिकार मिलेगा एक साल की नौकरी आपको पक्की मिलेगी बहतरीन ट्रेनिंग इन कंपनियों में, ओफिसेज में आपको मिलेगी और हर महीने आपके बैंक अकाउंट में खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट 8500 रुपय जाएगा एक साल में आपके बैंक अकाउंट में एक लाक रुपया जाएगा महिलाओं के बैंक अकाउंट में बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में किसानों के बैंक अकाउंट में मजदूरों को आज मनरेगा में 250 रुपय मिलता है, हमारी सरकार आईगी 400 रुपय मिलेगा आश्या और आंगनवाडी में जो महिलाएं काम करती हैं आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं अब मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ कि हम ये cash injection जो है पैसे का injection हिंदुस्तान के गरीब लोगों को क्यों कर रहे हैं इसके पीछे सोच है ये कोई free gift नहीं है ये मत सोचिए कि आपको free gift दिया जा रहा है देखिए नरेंद्र मोदी जी ने उनका 16,00,00 करोड रुप्या करजा माग किया अदानी का, अमबानी का बड़े-बड़े अरपतियों का उन्होंने इस पैसे से लंडन में, न्यूँ यॉर्क में उस्ट्रेलिया में, जापान में, चाइना में अलग-अलग चीजे खरीदी, जमीन खरीदी, रियल एस्टेट खरीदा मगर जो उन्होंने धन, खर्चा है वो पूरा गापूरा उन्होंने बाहर खर्चा है हिंदुस्तान में पैसा नहीं खर्चा है इसके कारण हिंदुस्तान के अरध्विवस्ता आस्ते चलने लगी है रोजगार नहीं पैदा हो रहा है अब हम क्या कर रहे हैं हम पैसा आपके बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं आप इसको अमरीका में नहीं खर्च करोगे जपान में नहीं खर्च करोगे आप इसको हिमाचरल प्रदेश के गाउं में कजबों में, शेहरों में, सिमला में बाकी प्रदेशों में इसको जाके खर्च करोगे जैसे ही आप ये पैसा हजारों करोर लाकों करोर रुपे जैसे ही आप इस पैसे को खर्च करोगे वैसे ही आप कैसे खर्च करोगे आप शर्ट करीदोगे, पैंट करीदोगे, स्कूटर करीदोगे motorcycle खरीदोगे, mobile phone खरीदोगे, ये चीज़े खरीदोगे, जैसे ही आप खरीदना शुरू करोगे वैसे ही हिंदुस्तान की factory या made in India शुरू हो जाएगा और उनी factory यो में और उनी factory यो में जिन बेरोजगार युवाओ को हम training दे रहे हैं जिनके bank account में हम एक लाक रुपे डाल रहे हैं उनी factory यो में made in India वाली सची made in India वाली factory में उनी बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिलने जा रहा है तो एक प्रकार से जैसे motorcycle start होती है पहले आपको fuel tank में petrol बरना पड़ता है वेसे ही हम हिंदुस्तान के अर्थववस्ता में petrol fuel डाल रहे है आपके जेब में fuel डाल रहे है उसके बाद हिंदुस्तान की अर्थववस्ता चालूहोगी और एक बार फिर जो पहले रोजगार होता था वो एक बार फिर आपको मिलेगा तो ये हमारी planning है मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ देखिए यहां आपदा आई हमने हमाचल प्रदेश की जन्ता ने आपके चीफ मिनिस्टर के माधियम से 9000 करोर रुपए मांगे थे उन्होंने ये पैसा आपको नहीं दिया मना किया और उसके एकदम बार जब हमाचल प्रदेश को सरकार की सबसे ज़ादा जरूरत थी उन्होंने पूरा दम लगा कर आपकी सरकार को चोरी करने की कोशिश की यह आप भूलिये मत लड़ाई Constitution की है समविधान की है जो भी आपको मिला है आपको स्केट मिला न जो आपको हमाचल प्रदेश स्केट मिला वो इस Constitution की देन है इस Constitution की मिना हमाचल प्रदेश प्रदेश ही नहीं बन सकता था इसलिए इसकी रक्षा करनी है यह अमबेटकर जी का Constitution है महात्मा गांदी जी का जवालना नहरू का और हिंदुस्तान की अवाज इस Constitution में गुंचती हैं मैं जानता हूं हमारे कार्य करता इस Constitution सम्विधान के लिए लड़ेंगे और यहां पे हिमाचल प्रदेश में चारों की चारों seat Congress Party को आप दिलवाने का काम करेंगे मेरी बहन को तो आप उठाके ले गए वो अब सिमला में रहती है यह याद रखिए कि हम दोनो प्रियंका और मैं दिल्ली में आपके सिपाई हैं सुखी जी और Congress Party की टीम हिमाचल प्रदेश में आपके सिपाई हैं दिल्ली में लोकसभा में मैं आपका सिपाई हूँ प्रियंका जी आपके सिपाई हैं आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैहिमाचल